चलिए, हम बात कर रहे थे ऊर्जा के स्रोत की, ठीक है। तो उत्तम स्रोत क्या है हमने समझ लिया, जो ज़्यादा ऊर्जा दे, जिसमें आ, कम प्रदूषण हो और जो आसानी से मिल सके, एक जगह से दूसरी जगह तक आसानी से उसको ले जाया जा सके, ठीक है, वो बेस्ट है ऊर्जा का स्रोत। आज हम पढ़ेंगे कि जो ऊर्जा के स्रोत हम अभी तक प्रयोग करते आए वो कौन-कौन से हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत, जिनको हम नॉर्मली यूज़ करते थे या करते हैं, अभी भी करते हैं। इसमें ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत में सबसे मेन है हमारी लकड़ी का हम बहुत ज़्यादा प्रयोग करते थे, अभी भी करते हैं, ठीक है। कुछ जगह पे हम वायु का प्रयोग भी करते हैं घरों में, जैसे कोई जब फसल होती है उसको छांटने के लिए हम पवन ऊर्जा का प्रयोग करते हैं, वायु का प्रयोग करते हैं। या बहते जल से पहले जैसे घराट चलाए जाते थे तो बहते जल से हम उसका उसकी ऊर्जा का प्रयोग करते थे, ठीक है। अब हम बात करते हैं जीवाश्म ईंधन की। सबसे अधिक जो हम प्रयोग करते हैं, जो हमारा पारंपरिक स्रोत है, वह है जीवाश्म ईंधन। तो जीवाश्म ईंधन में क्या आता है? एक तो कोयला और दूसरा पेट्रोलियम। अब ये कोयला और पेट्रोलियम जीवाश्म ईंधन क्यों कहे जाते हैं, छोटी क्लास में आप पढ़ चुके हैं, क्योंकि इन्हें अवशेषों द्वारा बनाया जाता है। किसके? जीव जंतुओं के और पेड़ पौधों के, जीवों के अवशेषों द्वारा। जीवों में आ गया जीव जंतु, सजीव जो होते हैं, जीव जंतु पेड़ पौधे, तो उनके अवशेषों से कैसे बनता है कोयला पेट्रोलियम, आठवीं क्लास में आप पढ़ चुके हैं। पेड़ पौधों के दबने से और ये जीव जंतुओं के दबने से समुद्र तल के नीचे। तो इस प्रकार हम इन जीवाश्म ईंधन का प्रयोग करते हैं किस लिए? ऊर्जा की आपूर्ति के लिए, है ना। ऊर्जा की पूर्ति के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। आपने देखा होगा पेट्रोलियम में हम पेट्रोल डीजल कहाँ यूज़ करते हैं? गाड़ियों में। कोयला, कोयला यूज़ किया जाता है, घरों में यूज़ किया जाता है, कारखानों में यूज़ किया जाता है। इतना आपको नॉलेज है इस बात की। अब इनका उपयोग किस प्रकार किया जाता था और अब किस प्रकार से किया जाता है, इनके क्या फ़ायदे और क्या हानियाँ हैं, ये हम इस अनुभाग में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जब कोयले का प्रयोग किया गया ऊर्जा की आपूर्ति के लिए, तो उसके बाद ऊर्जा की आ, के रूप में, ऊर्जा के स्रोत के रूप में जब कोयले का उपयोग हुआ तो उससे आई औद्योगिक क्रांति। इसका क्या मतलब है कि उद्योग बनने स्टार्ट हो गए।
बहुत सारे उद्योग बने। जब उद्योग बने तो लाइफस्टाइल अच्छा हो गया, नई नई चीज़ें बननी स्टार्ट हो गई, बहुत मात्रा में चीज़ें बननी स्टार्ट हो गई, ठीक है। जैसे आप अपने घर में कोई वस्तु बनाते हैं तो आप अपने प्रयोग के लिए उसको यूज़ करेंगे, लेकिन अगर वो इस तरह की आपने चीज़ बनाई है कि वो पूरे समाज के लिए फ़ायदेमंद है, तो आप उसको दुनिया के हर उस ज़रूरतमंद इंसान के पास पहुंचाना चाहें तो कैसे पहुंचा सकते हैं? आप किसी उद्योग के द्वारा। पहले तो उसकी प्रोडक्शन होनी चाहिए बहुत ज़्यादा मात्रा में, आप अकेले तो नहीं कर पाएंगे, उसके लिए उद्योग लगाने पड़ेंगे। तो इस प्रकार बहुत सारे उद्योग लगे जब, तो बहुत सारी नई नई चीज़ें बननी स्टार्ट हुई। तो कोयले का प्रयोग जब हुआ तब उद्योगों का विकास हुआ और नई नई चीज़ें बनने लगी, नए नए तरीके की चीज़ें बनने लगी, एडवांस चीज़ें बनने लगी, जिससे अब लाइफस्टाइल अच्छा हो गया। जब लाइफस्टाइल अच्छा हो गया तो ऊर्जा की और अधिक मांग बढ़ गई, ऊर्जा की मांग बढ़ गई। तो जब ऊर्जा की मांग बढ़ गई तो दिन प्रतिदिन ज़्यादा से ज़्यादा कोयला और पेट्रोलियम का प्रयोग होना स्टार्ट हो गया। लेकिन आपको पता है कि ये जो कोयला और पेट्रोलियम है, इसको बनने के लिए, इसको बनने के लिए करोड़ों वर्ष लगे हैं और ये सब जगह अवेलेबल नहीं है, इनके सीमित भंडार हैं। तो अगर हम लगातार इस ऊर्जा की आपूर्ति को जिस तरह से हम कर रहे हैं कोयले और पेट्रोलियम से, तो वो जो बने हैं करोड़ों वर्षों में वो समाप्त हो जाएंगे एक दिन। तो चिंता का विषय है कि कोयला और पेट्रोलियम का इस तरह से अत्यधिक प्रयोग करने से तो वो समाप्त हो जाएंगे। तो इनको बचाने के लिए हमें ऊर्जा का कोई नया स्रोत ढूंढना पड़ेगा, जिससे, क्योंकि ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके साथ कुछ और भी हमें चाहिए जो हमारी ऊर्जा की आपूर्ति कर सके। तो ऊर्जा के अन्य स्रोत हमें ढूंढने पड़े। तो वो स्रोत ढूंढ कर उनका उपयोग करके हमें अपनी इसके लिए एक वैकल्पिक स्रोत बनाना पड़ा जिससे हम ऊर्जा की आपूर्ति कर सकें। और एक और चीज़ है कि जब हम कोयले और पेट्रोलियम का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करने लगे तो इसके यूज़ के लिए नई नई टेक्निक्स भी बनाई गई। तो इस प्रकार हम जीवाश्म ईंधन को बड़े पुराने समय से यूज़ करते आए। कोयला और पेट्रोलियम का यूज़ आपको पता है कहाँ करते आ रहे हैं, और इनके उपयोग से उद्योग उद्योग बढ़े हैं, बहुत सारे उद्योग लगे हैं, और उद्योग लगने से हमारा लाइफस्टाइल अच्छा हुआ है, तो जीवन की गुणवत्ता बढ़ी है, जिससे ऊर्जा की मांग और ज़्यादा बढ़ गई है और ऊर्जा की आपूर्ति के लिए हमें ज़्यादा कोयला और पेट्रोलियम खर्च करना पड़ा है। लेकिन जब हम जानते हैं कि इनको बनने में करोड़ों वर्ष लगे और इनके भंडार भी सीमित हैं, हर जगह कोयला और पेट्रोलियम तो निकल नहीं सकता, कुछ जगह पर ही है, सीमित इसके भंडार हैं और बनने में भी बहुत समय लगता है। तो जिस तरह से अगर हम इसको यूज़ कर रहे हैं उसी तरह से करते रहे तो वो जल्दी ही ख़त्म हो जाएंगे। तो ख़त्म होने वाले स्रोत हैं ये कोयला और पेट्रोलियम, इनको जीवाश्म ईंधन कहते हैं क्योंकि जीवों के अवशेषों से बनते हैं। तो ये अनवीकरणीय स्रोत हैं क्योंकि इनका दोबारा से नवीकरण नहीं किया जा सकता, ये एक दिन समाप्त हो जाएँगे, इसलिए इनको अनवीकरणीय स्रोत कहा है। कोयला और पेट्रोलियम उसमें आते हैं। तो अब हमें वैकल्पिक स्रोत ढूँढने की आवश्यकता है ऊर्जा की आपूर्ति के लिए। तो वैकल्पिक स्रोत हम, हमने ढूंढे हैं, लेकिन आज भी हम ज़्यादातर अपनी ऊर्जा की मांग के लिए किस पर निर्भर हैं? इन्हीं चीज़ों पर निर्भर हैं। पेट्रोल, डीजल, कोयला, ये चीज़ें यूज़ करते हैं हम अपने गाड़ियों में, वाहनों में यूज़ किए जा रहे हैं पेट्रोल, डीजल, और भी कई जगह यूज़ करते हैं, ये आपको पता है। कोयला हम यूज़ करते हैं, घरों में भी यूज़ किया जाता है, उद्योगों में आज भी यूज़ किया जाता है कोयले का। अब यहाँ पर समझने वाली बात क्या है कि ये ऊर्जा के स्रोत जो कोयला और पेट्रोलियम है, जीवाश्म ईंधन हैं, जिनकी हम अभी तक बात कर रहे थे, तो ये जीवाश्म ईंधन की कुछ हानियाँ भी हैं। तो ये क्या हानियाँ हैं? एक तो मैंने ये बता दी कि इनको बनने में करोड़ों वर्ष लग गए और इनके भंडार सीमित हैं, एक हानि तो ये है। दूसरा, इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है कि जब इनको जलाया जाता है तो इनसे प्रदूषण होता है। कैसे? इनसे निकलने वाले कार्बन के, नाइट्रोजन के और सल्फर के ऑक्साइड्स होते हैं, ठीक है, ये ऑक्साइड्स होते हैं। तो ये आपके नॉन मेटल्स हैं, नॉन मेटल यानी अधातुएँ हैं ये। तो ये अधातुओं के ऑक्साइड जो होते हैं वो आपने सेकंड चैप्टर में पढ़ा था, ये अम्लीय होते हैं। तो धातुओं के अधातुओं के ऑक्साइड जो हैं ये अम्लीय होते हैं। जब ये वर्षा जल के साथ मिलते हैं तो अम्ल का निर्माण करते हैं। क्या बनाते हैं? अम्ल। तो वर्षा जल में अम्ल बन गया। प्रदूषण की वजह से जो कार्बन, नाइट्रोजन, सल्फर के ऑक्साइड्स वायु में मिल गए थे, इन जीवाश्म ईंधनों को जलाने की वजह से जो प्रदूषण हुआ था वो जल में मिलकर अम्ल का निर्माण कर रहा है और यह अम्लीय वर्षा बनाता है। तो इस प्रकार हम समझ गए कि प्रदूषण होता है जीवाश्म ईंधन के जलने से, अम्लीय वर्षा होती है और यह अम्लीय वर्षा मृदा को नुकसान पहुंचाती है, जल स्रोतों को नुकसान पहुंचाती है। तो इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि हमें नुकसान हो रहा है। तो इसके साथ जब हम इन कोयला और पेट्रोलियम को जलाते हैं तो कुछ गैसें निकलती हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, ये वायुमंडल को गर्म करती है, ठीक है। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट इससे होता है। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट आपको पता है, ग्रीन हाउस प्रभाव है। ये जो ग्रीन हाउस प्रभाव है इसकी वजह से वायुमंडल गर्म हो जाता है और अगर वातावरण का तापमान बढ़ जाए तो ग्लेशियर जो है वो पिघल जाएँगे, बर्फ़ पिघल जाएगी, तो सारी पृथ्वी जलमग्न हो जाएगी। ऐसा कुछ आपने आठवीं क्लास में पढ़ लिया है। तो अब हमें कुछ इस तरह से कोयले और पेट्रोलियम का प्रयोग करना है कि इनकी दहन क्षमता में दक्षता आ जाए।
इस तरह से हम इसका उपयोग करेंगे और इस तरह से हम नई टेक्निक बनाएंगे, नई टेक्निक का प्रयोग करेंगे जिससे जब इनको जलाएंगे तो ये पूरी तरह से जल जाएं और कोई अवशेष ना बचे, यानी कोई पोल्यूशन ना हो। जब पोल्यूशन ना हो, अगर पोल्यूशन नहीं होगा तो ये गैसें भी नहीं बनेंगी, तो ग्रीन हाउस इफेक्ट भी नहीं होगा और अम्लीय वर्षा भी नहीं होगी। इसके अलावा हम और ज़्यादा अच्छी टेक्निक्स यूज़ करके इनसे निकलने वाली राख वगैरह हैं, हानिकारक गैसें हैं, उनको भी वायुमंडल में जाने से रोक सकते हैं। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, आपको पता है कि हम कोयला और पेट्रोलियम को कहाँ यूज़ कर रहे हैं, लेकिन आपको शायद यह नहीं पता होगा कि इनका उपयोग करके हम विद्युत भी उत्पन्न कर सकते हैं। ठीक है, तो विद्युत उत्पन्न की जा सकती है कोयला पेट्रोलियम का प्रयोग करके। तो विद्युत क्यों उत्पन्न करनी है हमें? ये भी ऊर्जा का स्रोत है, कोयला और पेट्रोलियम का भी ऊर्जा का स्रोत है। तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा क्या होता है कि जो हम कोयला और पेट्रोलियम है उसका परिवहन करने में दिक्कत आती है। एक जगह से दूसरी जगह ले जाना है कोयला और पेट्रोलियम को तो ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो कोयला और पेट्रोलियम को अगर इस ऊर्जा के रूप को किसी दूसरे रूप में बदल दें, विद्युत के रूप में बदल दें, तो इसका परिवहन आसान हो जाता है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, कोयला और पेट्रोलियम का प्रयोग विद्युत उत्पन्न करने के लिए कर देते हैं। अब एक संयंत्र बना बना कर देखते हैं कि किस प्रकार हम विद्युत उत्पन्न कर सकते हैं कोयले को जलाकर।
तापीय विद्युत संयंत्र। तापीय विद्युत संयंत्र जीवाश्मी ईंधनों जैसे कोयला, पेट्रोलियम या प्राकृतिक गैस को जलाने से उत्पन्न ऊर्जा का उपयोग पानी को गर्म करने और इसे भाप में बदलने के लिए किया जाता है, जो विद्युत उत्पन्न करने के लिए जनित्रों के टरबाइनों को घुमाती है। आइए तापीय संयंत्र के लिए प्रदर्शन करें कि यह कैसे कार्य करता है। एक टेबल टेनिस की गेंद लीजिए और इसमें तीन झिरियाँ बनाइए। धातु की चादर से अर्धवृत्ताकार पंखुड़ियाँ काटकर और इन्हें बॉल में झिरियों में लगाइए। धातु का एक सीधा तार लेकर इसे बॉल के केंद्र से होकर गुजारिए तथा तार की धुरी की भांति प्रयोग करके बॉल को कीलकित कीजिए। यह सुनिश्चित कीजिए कि बॉल धुरी पर मुक्त रूप से घूर्णन करे। अब इसके साथ कोई साइकिल डायनेमो जोड़िए, एक बल्ब को श्रृंखला में रखिए, पंखुड़ियों पर जल की धारा अथवा दाब कुकर में उत्पन्न भाप डालिए। आप क्या देखते हैं? विद्युत उत्पन्न करने के लिए यह हमारा टरबाइन है। सरलतम टरबाइनों का गतिशील भाग रोटर ब्लेड संयोजन है। गतिशील तरल ब्लेडों यानी पंखुड़ियों पर उन्हें घुमाने के लिए क्रिया करता है और रोटर को ऊर्जा प्रदान करता है।
इस प्रकार हम देखते हैं कि मूल रूप से हमें रोटर की पंखुड़ियों को एक गति देनी होती है ताकि वह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने के लिए डायनेमो के शेफ्ट को घुमा दें।
अगला अनुभाग है हमारा तापीय विद्युत संयंत्र। तो कैसे बनते हैं ये तापीय विद्युत संयंत्र? तो कोयला और पेट्रोलियम जिसकी हम बात कर रहे थे, जीवाश्म ईंधन को प्रयोग करके हम बहुत बड़े लेवल पे पानी को गर्म करते हैं, उबालते हैं, जिससे स्टीम निकलती है, भाप निकलती है और भाप का प्रयोग किया जाता है टरबाइंस को घुमाने में। ठीक है, तो टरबाइन को घुमाया जाता है जिनके घूमने से विद्युत ऊर्जा उत्पन्न होती है, जो अभी हमने क्रियाकलाप में देखा। और ये संयंत्र बनते कहाँ हैं? जहाँ कोयला और पेट्रोलियम का उत्पादन होता हो, उन क्षेत्रों में ही हम इन्हें बना सकते हैं। ऐसे संयंत्र, तापीय विद्युत संयंत्र उसी जगह पर बनाए जा सकते हैं। इनको क्यों कहा गया तापीय विद्युत संयंत्र? क्योंकि हम जब ईंधन का प्रयोग करते हैं तो उससे हम ऊष्मा उत्पन्न करते हैं, ऊष्मीय ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। सबसे पहले भाप उत्पन्न की जाती है, ऊष्मा उत्पन्न की जाती है, जिसको बाद में विद्युत में बदल दिया जाता है। ठीक है, कोयले को जलाया जाएगा, पेट्रोल को जलाया जाएगा, जिससे ऊष्मा निकलेगी। ऊष्मा निकल कर हम उसको पहले भाप, जल को भाप में बदलेंगे, फिर टरबाइन घुमाएँगे, फिर विद्युत बन जाएगी। तो इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि ऊष्मीय ऊर्जा किसमें बदली? विद्युत ऊर्जा में। इसलिए इसको क्या कहेंगे? तापीय विद्युत ऊर्जा संयंत्र। नेक्स्ट है हमारा जल विद्युत संयंत्र। इसमें जल का प्रयोग करेंगे तो विद्युत उत्पन्न की जाएगी। तो वो कैसे करेंगे हम? सबसे पहले तो हम कृत्रिम झीलें बनाएँगे, यानी नदियों के जल को रोका जाएगा। कैसे रोकेंगे? बांध बनाकर। ठीक है, तो बांध बनाए जाते हैं। सबसे पहले पानी को रोका जाता है, पानी के अंदर ऊर्जा है, पानी बह रहा है तो ये इसकी गतिज ऊर्जा है। अब जब हमने रोक दिया तो उसकी स्थितिज ऊर्जा हो गई। ठीक है, अब इस स्थितिज ऊर्जा का प्रयोग करेंगे और इससे विद्युत तैयार की जाएगी। कैसे ये आ, इसको समझते हैं। उससे पहले ये समझ लेते हैं कि ये जो जल प्रपात हैं हमारे सोर्सेज हैं जल के, ये बहुत कम हैं। हम इन बांधों को कहाँ बना सकते हैं? केवल पहाड़ी क्षेत्रों में ही बनाया जा सकता है, क्योंकि जल विद्युत संयंत्र हैं तो इसको बांध बनाकर ही ये काम किया जा सकता है। तो पिछली शताब्दी में बताया गया कि बहुत ज़्यादा अधिक बाँध बनाए गए और हमारा मान लो अगर हम एनर्जी हमारे देश में इतनी ऊर्जा प्रयोग करते हैं पूरे साल में तो इसका चौथा हिस्सा ये रख लो, ये हम एक चौथाई हिस्सा जल विद्युत संयंत्रों द्वारा पूर्ति करते हैं हमारे ऊर्जा की, ठीक है। अब जल को कैसे बाँध कैसे बनाए जाते हैं? नदी का पानी बह रहा है तो पहले इसको रोक दिया जाएगा और ये अब जब ये देखिए ये नदी बह रही है, अब ये नदी को जब हमने रोक दिया तो इतने एरिया में पानी भर जाएगा, बहुत सारे एरिया में पानी भर जाएगा, ठीक है। अब ये पहाड़ी क्षेत्रों में है तो ये जल का जो सोर्स हमने यहाँ पर जो कृत्रिम सोर्स बनाया है ये ऊंचाई पर होगा। ऊंचाई पर से जब पानी नीचे छोड़ा जाएगा, यहाँ पर गेट बनाए जाएँगे, ठीक है। इन गेट से फिर पानी जब नीचे छोड़ा जाएगा तो वो कहाँ गिरेगा जाके? टरबाइंस पर। तो ये घूमेगा टरबाइन जो कि जनरेटर के साथ जुड़ा होता है। जब ये घूमेगा तो इस जनरेटर में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी जो फिर आगे भेज दी जाएगी। ये आपकी बुक में भी बताया गया है कैसे करना है। अब क्योंकि बारिश तो हर साल होती है तो जल तो अपने आप ये ख़त्म नहीं होने वाला, हम कौन सा इसको ख़राब कर रहे हैं, तो बह रहा है ना, तो बह रहा था हमने रोक दिया, थोड़ी देर रुक जा, हमारे लिए कुछ दे जा। तो जब हमने रोका इसको तो इसकी जो गतिज ऊर्जा ऊपर से जब ये स्थितिज ऊर्जा नीचे गिर रहा है पानी, तो गतिज ऊर्जा में बदल रही है और वह गतिज ऊर्जा इस टरबाइन को घुमा रही है जो बाद में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रही है, ठीक है। क्योंकि अब जल की तो आपूर्ति होती रहती है, इसलिए ये जो जल विद्युत संयंत्र है ये भी कैसा है, ये है नवीकरणीय, ये हम दोबारा से जनरेट कर सकते हैं। ये पानी ख़त्म नहीं होगा, ये समुद्र में जाएगा, समुद्र में जाने के बाद बारिश होगी, फिर दोबारा यहाँ पे, फिर दोबारा भर जाएगा, ठीक है। तो ये नवीकरणीय स्रोत है। अब यहाँ पर हानियाँ क्या हो सकती हैं इसकी? सबसे पहले बड़ी हानि तो ये जो बाँध हैं ये पहाड़ी क्षेत्रों पर ही बनाए जा सकते हैं। पहली चीज़ कहाँ बनाए जा सकते हैं? पहाड़ी क्षेत्रों पर, ठीक है। दूसरा, तीसरी चीज़ इसमें क्या है कि पानी में डूबने की वजह से बहुत सारा जो क्षेत्र है वो पानी में जब डूब गया तो मतलब बहुत सारा पारिस्थितिक तंत्र नष्ट हो गया। इसका मतलब क्या है, किसी एरिया में पेड़ पौधे जीव जंतु सब मर गए जो एक दूसरे पर निर्भर थे और जो वातावरण के लिए भी ज़रूरी थे, तो ये पारिस्थितिक तंत्र जो है नष्ट हो जाता है।
चौथी, जो पेड़ पौधे पानी में डूब गए, अब जो पेड़ पौधे, वनस्पति ये जो पानी में डूब गए, इनके डूबने से जब ये सड़ जाएँगे, अवायवीय श्वसन होगा, उससे ये सड़ने लगेंगे, तो उससे मीथेन गैस उत्पन्न होगी। तो जब मीथेन गैस उत्पन्न होगी वो क्या करेगी? ग्रीन हाउस प्रभाव दिखाती है। ये जैसे कार्बन डाइऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस है, मीथेन भी एक ग्रीन हाउस गैस है। और इससे जो लोग बेघर हो गए, बेघर लोगों को पुनरावास की एक समस्या उत्पन्न हो जाती है, दोबारा से उनको स्थापित करना है, ठीक है। अब इन्हीं सब प्रॉब्लम की वजह से ही जो गंगा नदी पर, गंगा नदी पर जो टिहरी बाँध बना था, नर्मदा नदी पर जो सरदार सरोवर बाँध बना था, इन बाँध के बनते समय बहुत बहिष्कार हुआ था इनका और इसका विरोध किया गया लोगों के द्वारा कि ये नहीं बनने चाहिए, ठीक है। तो इस तरह की समस्याएँ भी आ जाती हैं, लोग विरोध करते हैं इन समस्याओं की वजह से, जिससे बाँध बनाने में भी समस्या उत्पन्न होती है। तो बाँध बनाने की वजह से ये उसकी सीमाएँ हैं कि बाँध पहाड़ी क्षेत्रों में ही बनाए जा सकते हैं। तो उस बाँध के बनने से बहुत सारी भूमि और मानव आवास जो है जल में डूब जाते हैं, बहुत सारे पारिस्थितिक तंत्र नष्ट हो जाते हैं, जिससे एक असंतुलन की, पर्यावरण में असंतुलन बन बन जाता है। पेड़ पौधे और वनस्पति जो पानी में डूब जाते हैं, गलने सड़ने से, अवायवीय श्वसन होने से उनमें मीथेन गैस उत्पन्न होती है जो ग्रीन हाउस प्रभाव दिखाती है। जो लोग जिनकी ज़मीन पानी में डूब गई उनके पुनरावास की समस्या भी खड़ी हो जाती है। तो इस प्रकार जब बाँध बनते हैं तो कई बार विरोध भी करते हैं लोग उसका। और गंगा नदी पर बना टिहरी बाँध, नर्मदा नदी पर बना सर, सरदार सरोवर बाँध, इन बांधों के बनते समय इनका बहुत विरोध किया गया था लोगों के द्वारा। तो प्रश्न अब पूछा जाता है कि जो बाँध टिहरी बाँध है कौन सी नदी पे है, सरदार सरोवर बाँध कौन सी नदी पे, एक एक नंबर के ये प्रश्न आते हैं। जल विद्युत संयंत्र की क्या सीमाएँ हैं, ये कुछ सीमाएँ हैं। कोयले की हानियाँ क्या हैं, जो जीवाश्म ईंधन जो हम जलाते हैं उनकी हानियाँ क्या होती हैं वो हमने सीख लिया आज, ठीक है। तो इस तरह से जो जीवाश्म ईंधन है वो अनवीकरणीय है। तापीय विद्युत संयंत्र भी अनवीकरणीय क्योंकि उसमें भी कोयले का प्रयोग होता है। लेकिन जल विद्युत संयंत्र को में हम जल का प्रयोग कर रहे हैं और ये जल का प्रयोग, जल जो है दोबारा से रीजनरेट हो जाता है, तो इसलिए हम इसको नवीकरणीय स्रोत कहेंगे क्योंकि उसका नवीकरण किया जा सकता है दोबारा, पानी ख़त्म नहीं होने वाला, ये दोबारा से आ जाएगा। बारिश जब जब वर्षा होगी तो अगले साल फिर ये इन जो सोर्सेज हैं पानी के इनको भर देगा।
तो ये आपके लिए प्रश्न है इस अनुभाग पर आधारित। इसके अलावा और जितने भी प्रश्न एक एक नंबर के आपको लग रहा है इस अनुभाग में निकल सकते हैं, वो निकालने हैं। जो अभ्यास के प्रश्न पीछे दिए गए हैं उनमें भी आपने अच्छे से देख लेना कौन कौन से प्रश्न उसमें हम कर चुके हैं। उन सबको आपने, उन सब का अभ्यास करना है और अपनी उत्तर पुस्तिका पे नोट कर लेना है। कल हम अगला अनुभाग पढ़ेंगे, वैकल्पिक अथवा गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत। Okay, thank you.